हे दोस्तों मदन मोहन माल विये इनिवर्सिटी आफ टेक्नोलोजी गोरतपुर से एक और लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रही है जी हाँ सात्यों मदन मोहन माल विये इनिवर्सिटी से एक और लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रही है तो आज की इस update में क्या बताया गया है इसके बारे में full details में हम जाने लेते हैं तो दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा कि जो आपके b-tech को छोड़ कर पहले round की जो sheet आवंटेंग परड़ाम था वह घोसित कर दिया गया है क्या घोसित कर दिया गया है और एक और notification जारी किया गया है जिसमें आप से भी को full details में बताया गया है तो दोस्तों वीडियो पर बने रहिएगा और step by step आप पूरा देखेगा तभी आपके समझ में आएगा नहीं तो आप का अगर miss हो जाएगा तो आप ये नहीं जान पाएंगे कि हमारा seat आवंटें हुआ है की नहीं हमारा admission process complete हुआ है की नहीं जो भी कुछ है process उसे आप step by step follow करते रहिएगा तो दोस्तों अगर आप चैनल अंस yesterday गुरू पर नए है तो subscribe कर लेजएगा उसी के साथ में वेल notification ओन कर लेजएगा जिसे next वीडियो की notification आपको आसानी से मिलती रहे और एक like कर दीजएगा जिसे हमें भी motivation मिलता रहे तो चलिए आप फड़फट start करते हैं वीडियो को और step by step देखते हैं तो दोस्तों जैसा की screen पर आप देख रहे हैं आपका official website है जैसा की link आपको वीडियो के description में provide कर दिया जाएगा वहाँ से click करके आप पहुँच जाएंगे direct official website पर उसके बाद दिरे-दिरे scroll करिएगा और नीचे आएगा जैसा की बहुत सारे news और notice यह हैं mention क्या गया है और इसमें हम देख लेते हैं जैसे की आप आईए नीचे दिरे-दिरे scroll करते हैं और देखते हैं तो दोस्तों जैसा की आप स्क्रीन पर देख रहे हैं लिखा है admission counseling 2021 और बाइस rank listed of all programs इस पर आपको click करना है click करने के बाद आपका कुछ इस परकार से interface open होगा दिरे-दिरे आप और उपर जाएगा और scroll करिएगा लिखे लिखा है महत्तपूर सूचना वी टग के लिए वी टग लेटरले के पहले round की seat अवंटन हो गई है आप notification पर click करके download करके दिख सकते मैं आपको दिखाऊंगा भी लेकिन आप सभी को पहले बता देना चाहता हूँ कौन-कौन से student का जारी किया गया है जैसे कि MSC का पहला round seat अवंटन हुआ है अगर जो student MSC student करना चाहा है उन्टा देखना चाहा है काउंसिलिंग हो गया date कैसे क्या है हम क्या है अमारा क्या हुआ है तो इस पर click करिएगा और notification ओपन होगा आपका तो दोस्तों जैसा की स्क्रीन पर आप देख रहे हैं यह 19 अक्टूबर यानि के आज अभी अभी यह notification जारी किया गया है और इसमें लिखा है MSC first round of seat allartment result आपका लिखा है महतपुर सूचना दिनाग 19 अक्टूबर को घोशित MSC पार्केन 2021-22 में परवेश हेट उअलाट्मेंट परिडाम सफल अभी आप्यारते को मदन मोहन बाल बीए परदोगी की बरिस भी दियाले गोरगपुर की ओर से हार्दिक शुप कामना है परदम चरण फर्स्ट राउंड के आवांटन में सफल सभी अभी अभी आप्यारते को 19 अक्टूबर प्राता बारा बज़े से 21 अक्टूबर 75 बज़े तक 40,000 रुपए अपने अडिमिशन पोटल लागिन से ओनलाइन जमा करकर सीट को कंफर्म करना है जो इस्टुडेंट का सीट में नाम है वो अपना ओनलाइन आपको 40,000 रुपए आपको ओनलाइन पोटल पर जमा करना होगा उनका सीट कंफर्म हो जाएगा कंफर्मिशन फीश ओनलाइन जमा करते समय ब्रांच अप्रेशन विकल्प के बारे में भी अपनी शहमत को देना है सहमती आ सहमती दोर करने के समय में जमा करना होगा विश्विद्याला में फिजिकली रिपोर्ट करने से शंबंद में शंपूर सुचना पिर्तक से विश्विद्याला की वेबसाइट पर परसारित की जाएगी कहने का मलत दोस्तों यह कि जो आपका रैंक है वो कैसे आए है या आप देख नहीं यह तो MSC मायत MSC का है और भी इस परकार से जारी किया गया है तो और भी देख लेते हैं जैसे next notification क्या है उसके बारे में भी देख लेते हैं तो दोस्तों जैसे MSC के था वहीं आप देख लिजए MTEC और MBA और MCA का पहला BBA का पहला BFARMA परबेश BFARMA तक के आपके seat जा October के notification आए हैं और इस परकार से आपको पूरा details में mention क्या गया है जिसको already मने बता दिया है कि आपको वीडियो के description में link provide कर दिया जाएगा वहाँ से click करके full details में आप देख सकते हैं नहीं तो आप वीडियो को अगर पूरा देखते हैं तो आपके समझ में वहशे भी आ जाए कोई doubts होता है तो आप comment के मादम से जरूर बताएगा अगर कुछ ना समझ में आए तो भी आप comment के मादम से जरूर बताएगा जिसे हम आपकी पूरा सहायता कर सकें और कोई और latest update आएगी तो आपको uns history group के मादम से बताई जाएगी तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट करें जबारत